19 जुलाई से शुरू हो रहे संसत के मानसून सत्र में कोरोना वाइरस के हवा से होने वाले संक्रमण को रोकने के लिए केंद्री कक्ष, लोकसभाकक्ष और कमेटी कक्षों 62 और 63 में UVC का इस्तेमाल होगा सूरज की रोष्णी में तीन तरह की अल्ट्रावालेट केड़े मौजूद होती हैं पहली है UVA यानि अल्ट्रावालेट A, दूसरी है UVB यानि अल्ट्रावालेट B और तीसरा है UVC यानि अल्ट्रावालेट C रेडियेशन्स UBC में ज्यादा उर्जा होती है ये जिन्दा कोशिकाओं के DNA या RNA को नश्ट करने में बहुत कारगर होती है फिर चाहे वो इनसानों की कोशिकाओं हो या वाइरस की हलाकि हम इनसान इससे बच जाते हैं क्योंकि धर्टी के उपर मौजूद ओजोन की परत इन किर्णों को रोग दिती है साल 1878 में वेग्यानकों ने पता लगाया कि इन किर्णों को प्रयोकशाला में बना कर इस्तिमाल किया जा सकता है इस तरह आज अस्पतालों, हवाई जहाजों, दफ्तरों और कारखानों में लभग रोजाना इन किर्णों का प्रयोग कीट नाशक के तौर पर होता है कई रिसर्चेज के जरीए सावित किया जा चुका है कि UVC से कोरोना वाइरस को खत्म किया जा सकता है इस लाइरस से उन सभी की टानूओं को खत्म किया जा सकता है जो आमतोर पर केमिकल के इस्तेमाल से बच निकलते हैं इतना ही नहीं कुछ परिस्तितियों में ये रेडियेशन कोरोना वाइरस के बाहरी प्रोटीन कोटिंग को भी खत्म करने में प्रभावी है हलाकि इस रेडियेशन के इस्तिमाल के कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं मसलन इसका इंसानों के शरीर पर गलत प्रभाव पढ़ता है यद यूवीसी शरीर के किसी हिस्से पर सीधे ताओर और करीब से पढ़ती है तो इसकीन के जलने जैसे दिक्कत हो जाती है और आप नजर डालते हैं इस कारिक्रम पर आधारित प्रश्न पर यूवीसी लाइट की विवलेंथ कितनी है आपके ओप्संस हैं आप अपने उत्तर हमाई कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं झालते हैं झालते हैं